जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Nokari Khabar डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे होमगार्ड के पदों पर आ चुकी साल 2023 के लिए सीधी भर्तियों के बारे में, जहां पे आप सभी के लिए 1470 से भी ज़्यादा पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आप सभी लोग आने वाली 17 मार्च 2023 तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से बिल्कुल फ्री में आवेदन कर पाएंगे। इसके बारे में आपको आगे जानकारी दी जाएगी। आपको बता दें, अगर आप लोग होमगार्ड के 1470 से भी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसियों के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन 7वीं पास या 10वीं पास की होनी चाहिए। यानी कि कुल मिला के बात यह है कि अगर आप लोगों ने कक्षा 7 पास की है या फिर कक्षा 10 पास करी है तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिलेगी, जहां पे महिला पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि अगर आपको आवेदन करना है तो इस वीडियो में आखिरी तक बने रहना है ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ सके। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, स्टार्टिंग डेट है 30/1/2023 यानी 30 जनवरी की, जबकि आखिरी डेट है सात, सॉरी, 17/3/2023 की यानी 17 मार्च की। आगे आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करके दिखाएंगे जिसका फाइल साइज है 3 एम बी का, और साथ में आपको बताएंगे कि आवेदन करने के बाद आपका जो सिलेक्शन है वो कैसे होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आपको फिजिकल क्राइटेरिया से गुजरना होगा, मेडिकल और मेरिट लिस्ट भी है, साथ ही साथ और भी कुछ यहाँ पे क्राइटेरियाज फॉलो करने पड़ेंगे। 40 साल तक की एज वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे और 15 से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये तक आपको वेतन भी दिया जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और आगे आने वाली वीडियो की जानकारी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करिएगा। चलिए नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं। तो दोस्तों, नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है, मैं जूम करके आपको दिखा देता हूं। आप लोग यहां से नीचे आएंगे तो सबसे पहले आपको ग्रामीण गृह रक्षकों के लिए भर्ती देखने को मिलेंगी और इसके अंदर आपको पुरुष, महिला और कुल पद देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको ग्रामीण के अंदर 638 पद मिलेंगे, जबकि यहाँ पे शहरी गृह रक्षकों के लिए आपको टोटल 840 पद देखने को मिलेंगे। टोटल अगर यहाँ पे काउंट करेंगे तो 1470 से भी ज़्यादा पदों पर आपको आवेदन करने का मौका मिल रहा है। बात करें योग्यता के बारे में तो आप लोग सबसे पहले देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। साथ ही साथ यहाँ पे आयु सीमा 19 से लेकर 40 साल तक के कैंडिडेट आवेदन करेंगे, जिनकी डेट ऑफ बर्थ 1/1/1983 से 31/12/2003 के बीच में है। इसके बाद यहाँ से जब नीचे आएंगे तो शैक्षिक योग्यता देखिए, जो भी ग्रामीण गृह रक्षकों के लिए आवेदन करेंगे यानी कि ग्रामीण होमगार्ड के पदों पर आवेदन करने के लिए 7वीं पास और शहरी होमगार्ड के लिए आवेदन करने के लिए मैट्रिक यानी कि कक्षा 10वीं पास होना कंपलसरी है। इसके बाद शारीरिक मापदंड की बात करें तो अगर आप सामान्य ओबीसी या बीसी कैंडिडेट हैं पुरुष में तो यहाँ पे एक सौ बासठ सेंटीमीटर, जबकि अजजा और अजा के अंदर एक सौ सत्तावन और एक सेंटीमीटर लंबाई आपकी फीमेल यानी कि महिलाओं की चाहिए। यहीं पे सीने की बात करें तो सामान्य ओबीसी और बीसी के लिए 79 और अजजा अजा के लिए 76 और महिलाओं का चेक नहीं किया जाएगा। इसके बाद देखिए ऑनलाइन जो है तो आपको अपलोड करना होगा अगर आप लोग छूट चाहिए या छूट के लिए एलिजिबल हैं तो। और इसके बाद यहाँ से जब नीचे आएंगे तो चयन प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी गई है। चयन कैसे आपका होना है, शारीरिक जांच परीक्षा आपकी होगी जो कि आप लोग देख सकते हैं। एक यहाँ पे मील यानी वन एक किलोमीटर की रनिंग होगी, जहाँ पे आपको पाँच मिनट या पहले का बीस नंबर मिलेगा। पाँच से अधिक छः मिनट तक या दस नंबर और छः मिनट से अधिक समय लेने वाले अयोग्य माने जाएंगे यानी कि बाहर कर दिए जाएंगे। जबकि महिलाओं को एक किलोमीटर के लिए आठ मिनट का समय मिलेगा। अगर इससे पहले पूरा करेंगी तो बीस नंबर आठ मिनट से लेकर दस मिनट के बीच में दस नंबर और दस मिनट से ऊपर समय लेने वालों को अयोग्य माना जाएगा। इसके बाद ऐसे ही सेम ऊंची कूद है, लंबी कूद है और शॉर्ट पुट है, आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको जो है तो तकनीकी दक्ष शहरी गृह रक्षक अभ्यर्थियों के लिए देख सकते हैं। शहरियों के लिए यहाँ पे समय दिया गया है सेम टू सेम और इसका भी ऊंची कूद, लंबी कूद, शॉर्ट पुल आप लोग देख सकते हैं। हिंदी में लेखन क्षमता परीक्षा की बात करी गई है, सातवीं पास है इसीलिए सारी जांच होंगी। तकनीकी दक्षता परीक्षा भी होगी यहाँ पे आपकी, जहाँ पे आपके हिंदी लेखन क्षमता परीक्षा सफल करने वालों को आगे का मौका मिलेगा। और इसके बाद जब नीचे आएंगे तो देखिए प्रथम, द्वितीय, तृतीय राष्ट्रीय में और राज्य स्तरीय में अंक दिए गए हैं। इसके बाद आपको आवेदन करने का समय बताया गया है कि आप लोग कब से कब तक आवेदन करेंगे। तो सत्रह तीन दो हज़ार तेईस यानी सत्रह मार्च आखिरी डेट है। आवेदन शुल्क केवल और केवल सौ रुपये है, जो कि यहाँ पे सभी कैटेगरी को पे करना होगा। ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे इसके बारे में जानकारी यहाँ पे दी गई है। लिंक यहाँ पे आपको मिल जाएगा जो कि Official Website में आगे आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं होमगार्ड के पदों पर आ चुकी सीधी भर्ती 2023 के बारे में, जहां पे आपको टोटल एक हज़ार चार सौ सत्तर से भी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी मिलने वाली हैं आवेदन करने के लिए। और इन पदों पर महिला पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। कक्षा सातवीं पास है या दसवीं पास है तो आप सभी लोग एलिजिबल हैं आवेदन करने के लिए। सौ परसेंट रियल भर्ती है जिसका Notification अभी मैंने आपको दिखाया है। चालीस साल तक के कैंडिडेट आवेदन करेंगे, जहां पे वेतन पच्चीस हज़ार रुपये तक आपको दिया जाएगा। ऑनलाइन तरीके से आवेदन करने के लिए लिंक दी गई है जिसकी आखिरी डेट सत्रह मार्च दो हज़ार तेईस की होने वाली है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को होमगार्ड के पदों पर जॉब चाहिए तो आप लोग जो है तो ज्वाइन जरूर करिए। इससे पहले आपको आवेदन करना होगा, उसके लिए आपको लिंक चाहिए। लिंक कहाँ मिलेगा इसके बारे में आपको आगे जानकारी दी जाएगी। अगर यहाँ तक वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके।
दोस्तों, आपको आवेदन करने का, Notification डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दूंगा, तो क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। यहां पे आने के बाद देख सकते हैं सरकारी एग्जाम डॉट को डॉट कॉम की Official Website पे हैं और जब आप लोग यहां से स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो देख सकते हैं होमगार्ड की भर्ती आ गई। एक हज़ार चार सौ अठहत्तर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है, जहां पे सातवीं दसवीं पास वाले कैंडिडेट आने वाली सत्रह मार्च तक आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद जब आप लोग नीचे आएंगे तो देख सकते हैं home guard recruitment है 2023 के लिए Notification आउट फॉर एक हज़ार चार सौ अठहत्तर home guard पोस्ट वैकेंसी के लिए आपको आवेदन करना होगा। उसके बाद जब आप लोग नीचे आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा होमगार्ड की पोस्टें हैं एक हज़ार चार सौ अठहत्तर, जहां पे इक्कीस फरवरी से लेकर सत्रह मार्च दो हज़ार तेईस तक आवेदन करना होगा। यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट है, आप लोग जनवरी के महीने से आवेदन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी इक्कीस जनवरी से। इसके बाद यहाँ पे देखिए कक्षा सातवीं और दसवीं पास वाले कैंडिडेट आराम से आवेदन कर सकते हैं, जहाँ पे आपकी एज उन्नीस से चालीस साल के बीच में होनी चाहिए। यहाँ पे आपको written exam, physical test, medical और फाइनल मेरिट के आधार पे चयन पाना होगा। इसके बाद वेतन की बात करें तो पंद्रह से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ का आपको वेतन भी दिया जाएगा। Then यहाँ पे आपका जो है तो एप्लीकेशन फ़ीस है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट क्यों ना हो, आपको सौ रुपये पे करना होगा। इसके बाद यहाँ से नीचे आने पर आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिल करना है, इसकी कंप्लीट जानकारी यहाँ पे दी गई है। इसके बाद आपको इंपॉर्टेंट लिंक मिलेगा जहाँ पे आपको टेलीग्राम ज्वाइन करने का लिंक है, हिंदी में जानकारी देख सकते हैं, अप्लाई का लिंक है, डाउनलोड Notification है। आप लोग डाउनलोड Notification पे क्लिक करें और आसानी से अपने तीन एम बी के आसपास के Notification को डाउनलोड कर सकते हैं। आवेदन करना यहाँ से आप लोग कर सकते हैं, ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आपको आवेदन करने की कंप्लीट वीडियो बना के प्रोवाइड कराऊं तो आपको सबसे पहले कमेंट करना होगा। इसके लिए आपको यहाँ पे जो है तो पोस्ट अप्लाइड फॉर, यहाँ पे आपको जो है तो रिक्रूटमेंट का नाम यहाँ पे डालना है, सेलेक्ट कर स-, करना है, आप लोग कर सकते हैं। और इसके बाद सेकंड नंबर यहाँ पे कौन सी पोस्ट के लिए आप लोग आवेदन कर रहे हैं, अप्लीकेंट का नेम, डेट ऑफ बर्थ और phone number, send OTP, then अपनी एक मेल आईडी डालना है और रजिस्ट्रेशन की बटन पे क्लिक करना है। आपका रजिस्ट्रेशन आसानी से हो जाएगा। अगर आपको ये जॉब अच्छी नहीं लग रही है, आप लोग इंटरेस्टेड नहीं है तो आप आ सकते हैं होम पेज पे, आपको और भी कई सारी जॉब अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेंगी सरकारी एग्जाम डॉट को डॉट कॉम पर। आप लोग इनके लिए भी आसानी से आवेदन कर सकते हैं। लेटेस्ट जॉब के सेक्शन में कम जॉब दिखेंगी। जब आप लोग यहाँ पे व्यू मोर की बटन पे क्लिक करेंगे तो आप एक पेज पे आएंगे जहाँ पे आपको लेटेस्ट जॉब से रिलेटेड जितनी भी पोस्टें यहाँ पे पब्लिक करी जाती हैं सारी की सारी आपको शो होने लगेंगी। तो दोस्तों आप लोग इनके लिए आवेदन कर सकते हैं, तो आवेदन करिए। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।